जब आपको वो हाइड्रोजन स्प्ट्रम चैप्टर की में इस्थाई काक्षा की तृज्जा के वेंजग निकालना बताएंगे इसमें देखिए क्या होता है यह परमाणू में एलक्ट्रॉन नाभी के चारो और घूमते रहते हैं घूमते रहते हैं तब इसमें एलक्ट्रॉ है जिसको जिसका मायन वन पॉइंट से रुटन की पावर मायनस नाइंटीन होता है और द्रवमान एम और इसका वेग वी है तब तृज्जा आर से आर होगी और यह हमारा जैड है जैड हमारा आटमिक नंबर है तो अगर यह अभी केंद्र बल से घूम रहा है तो नाभी मे आखर्षन बल उदपन होगा तब अभी केंद्र बल और जो कुलाम का नियम होता है उसमे यह बराबर होगा तो कुलाम के नियम के अनुसार जो हमारा यह है दोनों आवेशों को मात्राओं को गुड़न फल के अनुक्रमानुपाती तथा बीच के दूरी के वत के वित्क्रमानुपाती होता है मतलब कि जो हमारा जैड ए है यह और यह माइनस इंटू होंगे तो हम पहले लिख के बताते हैं को नाम करनी आभी केंते बडुर बरावर को सब्स्क्राइब को नाम कर नेहीं है को नाम करना है अभी केंटो कभल का मिyas謗 का फ़र्मला होताँ हैं एभी स्क्वैर अब अपॉन आप्सालन और डोट ब्वाजक दि क्यूए ? यह q2 upon r square होता है तर हम यहां पर करेंगे mv square upon r sorry r नहीं इधर लिखेंगे इधर लिखेंगे 1 upon 4 pi epsilon dot e upon यहां पर यह r square यहां पर r तो यह r और यह square कट जाएगा तब हमारा बचेगा mv square is close to 1 upon 4 pi epsilon dot e upon r तो यहां पर हम बोर की प्रतम परिकल्पना लगाएंगे यानि कि बोर की परिकल्पना थी mvr is close to nh upon 2 pi यह देखें यह हमारा बोर की परिकल्पना है mvr यह हमारा कुणियों समवेगे जिसे हम j से प्रतर्शित करते हैं यह h plank नहीं अतांग है n हमारा मोक क्वांटम संख्या है इसका मान 1,2,3,4 होता है तो फिर इसको हमने पहले इसको समीकरण 1 और इसको समीकरण 2 माना हुआ तो हम समीकरण 2 को स्कॉायर करेंगे फिर इससे भाग कर देंगे यानि की तब हमारे square करने पर समीकरण 2 बनेगा तब हमारे ये बना अब इसमें हम समीकरण 1 से भाग देंगे तो हमारा बनेगा M square, V square, R square upon M, V square, is equals 2 N square, H square, upon 4, Pi square अब पोरे का upon में ग्याला लिखिंगे लिखेंगे Z E Squire upon R तो हम पहरे Cross multiplication यानि की उपर निच्छाले इसमें पहले multiplication करते हैं जो कटे का कार्ड देंग पहले यहां से V Squire से V Squire कट रही है और M से M कटा तो यहां पर बच्चा M R Squire is equals to N Squire H Squire फिर R upon में 4 Pi Squire हमारा यह बना तो यह 4 से 4 कैंसल और Pi से Pi कैंसल हो रहा है इतना कैंसल और यह R Squire और यह 1 R कैंसल हो रहा है तो हमारा जो बच्चा है लिखेंगे M स्कूर्स टू N Squire H Squire Epsilon 0 upon Z E Squire और यह हमारा R है तो हम यह M को upon में भेज देंगे तो R स्कूर्स टू N Squire H Squire Epsilon 0 Z E Squire into M यह हमारी त्रिज्चा का फॉर्मला आ गया है यह देखिए यह हमारा R का फॉर्मला आ गया है तो इसमें देखिए यह H कॉंस्टेंट होता है Epsilon not constant होता है और जो यह है यह हमारा Atomic number तो यह भी constant हो गया और यह 1 परंस टेंगी पावर minus 19 इसका यह मान होता है तो यह भी constant हो गया पाई भी constant है और M Electron का दरभ मान होगा तो वह होगा तो हमारे इसका मतलब यह आया कि जो यह N Squire है R के proportional है तो हम इसको लिख सकते है R proportional N Squire तो इसके बाद जो यह हमारे है बचा है यह बाकी पार्ट यानि की R is close to N Squire है बाकी का यह जो बचा मान है इसका मान हमारा आएगा 0.53 यह हमारा इसका मान आएगा बाकी आप N का मान रख के बार निमेरिकल मिसका मान आजाएगा यह हमारा तिजगा व्यांजग आगया